नमो नारायण, जय महाकाल, Jai Maa Baglamukhi. सभी मेरे दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं आशा करता हूं आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, आपकी आध्यात्मिक उन्नति आगे बढ़ रही होगी। आज के मेरे वीडियो का टॉपिक संकट के समय किए जाने वाले एक उपाय से है। यदि आपके ऊपर किसी भी प्रकार का संकट हो, नौकरी से रिलेटेड, व्यापार से रिलेटेड, बच्चे से रिलेटेड, बच्चे की पढ़ाई से रिलेटेड, विदेश जाना हो, कर्ज हो गया हो, शत्रु परेशान कर रहे हो, पैसा अटक गया हो, किसी भी प्रकार का रोग हो या कोई भी ऐसा काम हो जिससे आपके ऊपर संकट आ गया हो, तब आपको ये एक उपाय जरूर करना चाहिए। इस उपाय से आपको हर काम में सफलता मिलती है, हर काम में आप आगे बढ़ते हैं और जीवन में हर प्रकार से तरक्की करते चले जाते हैं। भगवान bajrangbali को चिरंजीवी देवता कहा गया है कलयुग का, और भगवान bajrangbali बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। bajrangbali भगवान दयालु हैं, प्रभु की भक्ति में लीन रहते हैं, लेकिन अगर कोई सच्चे मन से उन्हें पुकारता है तो निश्चित ही वो पुकार सुनते हैं और उसकी मनोकामना भी पूर्ण करते हैं। बजरंग जो bajrangbali हैं, उनकी सेवा करने वाले इंसान के इर्द गिर्द एक सुरक्षा कवच बन जाता है। भगवान bajrangbali उनकी हर प्रकार से सहायता करते हैं और जीवन में वो इंसान हर तरफ से तरक्की पाता चला जाता है। मंगलवार के दिन आपको नहा धो के 21 दिनों का संकल्प लेना है। 21 दिनों के अंदर आपको मांस, मछली, अंडा, मदिरा, किसी भी प्रकार के ऐसे अप्राकृतिक कृत्य जो होते हैं जिसमें सहवास भी आता है, वो सारे कृत्य आपको नहीं करने हैं। हो सके तो भूमि पे आप सोएं, अपने सामने सरसों के तेल का, कपूर के तेल का, लौंग का या फिर नॉर्मल आप घी का, जिसका भी चाहें आप दीपक जला सकते हैं। इसमें कोई विशेष ऐसा कोई नियम नहीं है। लाल कलर का आसन हो या फिर लाल कलर के आपके कपड़े हो या लाल कलर का एक गमछा, स्टॉल, जैसा भी आप चाहें अपने ऊपर एक वस्त्र डाल सकते हैं। भगवान bajrangbali को आप गुड़ और चने का भोग लगाइए, साथ में लोगों को भी प्रसाद बांट सकते हैं। और 21 दिनों तक, 21 दिनों तक कंटिन्यू आपको इस पावरफुल मंत्र का जाप करना है। मंत्र है ओम नमो हनुमते रुद्रावताराय सर्वशत्रु संहारणाय सर्वरोगहराय सर्ववशीकरणाय रामदूताय स्वाहा। वो हनुमान जी जो रुद्र के अवतार हैं, जो सभी शत्रुओं का नाश करने वाले हैं, सभी रोगों का नाश करने वाले हैं, जो सभी का वशीकरण करें, मंत्र मुग्ध करें, आकर्षित करें, जो राम के दूत हैं उनको मैं नमन करता हूं। तो आपके बहुत सारे जितने भी रोग हैं, जो भी आपके शत्रु हों, चाहे वो फिजिकल शत्रु हों या फिर आपके अंदर के शत्रु हों, जो हमारे अंदर मैल होते हैं, ईर्ष्या, द्वेष, लालच, वो सब, ये मंत्र आपको 108 बार पढ़ना है। आप चाहें तो इसके क्रम को बढ़ा सकते हैं, लेकिन ध्यान दें कि उतने ही मंत्र बढ़ाएं जितने आप अगले दिन भी कर सकें। तो ऐसा काम आपको करना है और 21 दिन के बाद 22वें दिन आपको भगवान bajrangbali को लड्डुओं का भोग लगाना है। bajrangbali को आप चाहे चोला भी चढ़ा सकते हैं, चाहे ध्वजा चढ़ा सकते हैं और उनसे मनोकामना मांगिए अपनी, निश्चित ही आपकी पूरी होगी। तो ये आज का मेरा वीडियो उन सभी लोगों के लिए था, छोटा वीडियो था, सीधे विषय पे था। अगर आपको ये थोड़ा सा भी वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल नोटिफिकेशन को भी दबा लें ताकि अगला वीडियो आपको तुरंत मिले। अभी के लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा, आप सभी लोग खुश रहें और आपकी आध्यात्मिक उन्नति होती रहे। नमो नारायण, जय महाकाल, जय मां बगलामुखी।